हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सब? आई होप रियली बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स मेरी बात करो, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने कपड़े वपड़े कुछ धोए थे अभी, तो उसी का ये वॉशिंग मशीन से पानी निकाल रही हूँ। और इसका और ये पाइप है ना छोटा है, तो बाथरूम में इसका पाइप नहीं जा पाता है और इसमें पानी भरा हुआ था, तो मैं खींच के अंदर की ओर नहीं ले जा पा रही थी इतना दूर। और पहले ही अगर खींच के रख लेती हूँ तो अब मैं बाथरूम में निकाल देती हूँ सारा पानी। तो यही झंझट है, यही वो बहुत बेकार लगता है। जब भी मैं कपड़े धोती हूँ तो पानी इधर ही बाहर निकालना पड़ता है, पूरा ही फर्श है ना धोना पड़ता है। तो इधर फर्श पर मेरी टाइल नहीं लगी है, तो टाइल अब लगवाऊंगी। मैं सोच रही थी कि अगली सर्दियों तक लगवा लूँगी, मतलब लग जाएंगी अगली सर्दियों तक मेरे टाइल यहाँ लग जाएंगे। और सब जगह तो मेरे घर में टाइल है, बाथरूम में भी है, लैट्रिन में भी है और किचन में भी है। और आप सब जगह देखा होगा, बस इस चौक में नहीं है। और बाहर की साइड में वो, वो जो पुराने ज़माने का मार्बल रहता है ना, क्या बोलते हैं उससे, फूल वगैरह वाला रहता नहीं, ये हरा पीला नीला, तो वो वाला डला हुआ है। तो मेरे घर में सारा पक्का ही है, लीपने पोतने के लिए तो कुछ है ही नहीं। तो फ्रेंड्स तो मैं इस फ्लोर को भी साफ़ कर देती हूँ, बट ऐसे ही कर दे रही हूँ, ऐसा ज़्यादा कुछ अच्छे से नहीं कर रही हूँ। एक बाल्टी पानी डाल दिया है और इसको पोंछ दे रही हूँ, क्योंकि इसमें से गंदा पानी निकला कपड़ों का तो स्मेल आने लगी थी। और कपड़े जो होते हैं गंदे रखे रहते हैं, आठ दस दिन के हो गए थे इकट्ठे बारिश की वजह से, तो वो स्मेल सा देने लगा पानी, तो बदबू आ रही। तो मैंने सोचा ऐसे खींच देती हूँ। और भी ये पानी डालने के बाद मैं फिनाइल भी डाल दूँगी, फिनाइल से खुशबू आने लगती है ना, तो बदबू नहीं आएगी। तो ये देखिए कितना नीचे के साइड तो हमने थोड़ा सा घूंघट कर लिया, बड़े हैं खैर, तो मैं थोड़ा सा पर्दा रख लेती हूँ। वैसे इधर कोई देखता नहीं, बस झाँक के और चले गए थे, लेकिन फिर भी मैं कह रहे। और हवा से तो मेरी साड़ी उड़ी जा रही थी, और बहुत पतली साड़ी पहने थे, तो मुझे खुद ही शर्म आ रही थी कि मैं उड़ी जा रही हूँ। मम्मी और वो भैया खड़े थे, लेकिन तब भी मैंने घूंघट कर लिया। वैसे तो कोई ख़ास नहीं लगते, बस ऐसे ही पड़ोस में रहते तो घूंघट कर लेते हैं, वैसे कोई ख़ास नहीं है, मारना ज़रूरी नहीं है उनसे कि घूंघट ज़रूरी हो मारना। तो फ्रेंड्स देखिएगा मैंने कितने सारे कपड़े धो दिए हैं, तो आप लोग देख रहे हो ये साड़ी कितने दिन का पड़ा था गंदा, आज कहीं जाके साफ़ किया है। और ये सॉक्स मैंने ऐसे चिपका दिए हैं और ये मैंने सारे कपड़े डाल रखे हैं। और ये मैं पोहा खाने लगी, ये सुबह का पोहा रखा था और नाश्ते में बनाया था, और बेटे के लिए बना, बेटे के हिस्से का है, बेटे ने नहीं खाया तो अब रखा रखा सड़ रहा था, फालतू में फेंकना पड़ता, गाय भैंस को किसको डालना पड़ता, तो भैंस तो है ही नहीं, गाय को ही डालना पड़ता, तो सोचा मैं ही खा लेती हूँ। वैसे और पोहा ठंडे होके ना सूखा सूखा हो जाता है ना, तो आराम से खाओ, वो भी मज़ा आता है चबाने में, चर चर होती चली जाती। तो हम बैठ के वहीं खा रहे हैं और हमारी सासू माँ चकिया घुमा रही हैं, ये चकिया घुमा रही हैं। और हमने बोला था मम्मी हम चकिया चलाना सिखाओ हमें, लेकिन मम्मी ने हमें सिखाया नहीं। मम्मी ने बोला हट तुझे नहीं सीख, तू नहीं सीख पाएगी अब तो तू ना फिर कभी करना, क्योंकि वो लेट हो रहे हैं उनको। ये सरसों का, सरसों को पीस रही है, मतलब इसका अचार, अचार होता है ना सरसों का अचार, आप लोग जानते हो ना, सरसों का अचार, वो <laughs> वो सॉरी मिर्ची का अचार, सरसों का अचार नहीं मिर्ची का अचार होता है, उसके लिए ये सरसों का वो बना रही है भरवान जो मिर्ची के अचार में। पिछले पिछले बहुत दिन पहले मैंने ब्लॉग में बताया था कि मिर्च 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 को फाड़ के और उसमें ये भरा जाता है, फिर तेल में कहीं जाके तब मिर्ची गल जाती है, जब हम कहीं खाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है मिर्ची। और उसके बाद डुगू आ गया स्कूल से, तो स्कूल से आ गया, हमने उसके कपड़े उतार दिए और ये शोभा वहाँ से खींच लाया है और हम उसको होमवर्क कराने लगे ट्यूशन का। तो ट्यूशन अभी जाएगा, जैसे ही वो स्कूल से आता है, मतलब दो बजे स्कूल से आता है, दो सवा दो बजे स्कूल से आता है और तीन बजे कोचिंग बेचारा चला जाता है, उसको बिल्कुल भी खेलने का टाइम नहीं मिलता है। तो अभी ये ट्यूशन का काम कर रहा है, ट्यूशन का काम करा रही। वैसे तो डुगू होशियार इंटेलिजेंट है पढ़ने में, मैं खुद बोल रही हूँ, वो अपना होमवर्क खुद करता है। बट क्या है कभी कभी ऐसे वर्ड आ जाते हैं उसको लिखना नहीं आता, तो वो हमें लिखना लिख लिखवाना पड़ता है हाथ से, वो परेशान भी हो जाता है। तो बोलता है मम्मी हमें कभी कभी अपने हाथ से होमवर्क करवा दिया करो, तो हम उसको ये भी करवा देते हैं। और हम हम यहाँ आ गए और डुगू का मुंह धुलाने के लिए बाथरूम में हम उसको ले नहीं जाते, हम यहीं उसको अपना मतलब मुंह वगैरह ब्रुश वगैरह जो भी कराना होता है तो मैं यही करा देती हूँ। वो मेरा ब्लाउज पकड़ता जा रहा था, मतलब मेरे कपड़े पकड़ रहा था, हम पक मतलब मैं उसका मुंह धुला रही, सर्दी है ना तो बच्चे पानी से एक्चुअली बहुत ज़्यादा डरते हैं, तो मैं उसको जल्दी जल्दी रेडी करे दे रही हूँ। तो स्वेटर पहना देती हूँ और, और मांग आंग निकाल के बढ़िया तैयार। और टुग्गू ने आज बोला था मम्मी आप मुझे कभी नहीं, मतलब मुझे मेरे लिए कभी टाइम नहीं निकालती हो, तो आज मुझे डुग्गू के लिए बहुत सारा टाइम निकालना है। और थोड़ा सा मैंने उसको पढ़ाने के लिए टाइम दे दिया, वैसे वो खुद होमवर्क करता है, आज मैंने थोड़ा सा उसको दे दिया पाँच दस मिनट। और आज हम डुग्गू को शाम को ट्यूशन आने के बाद बहुत ज़्यादा टाइम देंगे उसको, उसको भी अच्छा लगेगा। माँ उसकी उसकी मम्मी ना उसको टाइम नहीं दे पाती, क्योंकि हम अपना काम वाम में लगे रहते हैं, ब्लॉगिंग वगैरह करते रहते हैं, और कभी कुछ कभी कोई आता है और छोड़ कभी कोई आता है, कुछ ऐसे ही कामों में लगे रहते हैं। और आजकल तो सर्दी है तो दिन हाल निकल जाता है, पता ही नहीं चलता, तो बेटे को हम टाइम नहीं दे पा रहे, ये बहुत गलत बात है। अब बच्चों को भी टाइम दें, सभी लेडीज़ों से बोल रहे हैं और हम भी टाइम देंगे अपने बच्चे को। तो देखिएगा डुग्गू बड़ा खुश हो रहा, इस टोपा को हम लेकर आए थे, इसके पास वैसे चार पांच टोपे इस टाइप के, लेकिन ये टोपा मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। जब हम मार्केट गए तो ये हमें अलग से मिला। और यहाँ गांव में यहाँ तक पता है ऐसा टोपा गांव में यहाँ पे किसी के पास नहीं। डुग्गू जितनी भी टोपे लाता है सब लोग उसके टोपे की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करते हैं, बोलते हैं तुम्हारे तुम कहाँ से टोपा लाते हो अपने बच्चे के लिए। और हम सच में ही अलग अलग तरीके के, आप लोगों ने भी देखा होगा, एक पिछले बार का लाइन वाला या टाइगर वाला है, एक डॉग वाला है। तो हम तरह तरह के डुग्गू के लिए टोपे लाते रहते हैं, मतलब टॉयज़। और बेटा तो हमारा एक ही है तो क्या करेंगे। तो फ्रेंड्स मैं डुग्गू को अब रेडी कर दिया है और बैग एक लगा दिया और रुमाल से मुंह पोंछ दिया। बैग हमें दूसरा लाना है डुग्गू के लिए, डुग्गू का बैग ख़राब हो चुका है तो अभी हम इसको ऐसे ही भेज दे रहे हैं। बस वैसे भी फरवरी स्टार्ट हो गया है, फरवरी निकल जाएगा, मार्च में उसके पेपर हो जाएंगे, बस एक महीने की बात और है, तो इसी बैग से चला लेते काम, फिर नया। तो डुग्गू दौड़ा चला जा रहा और मैं उसको ट्यूशन छोड़ने के लिए बाहर जा रही गेट पे, और गेट पे जाके देखा तो उसकी दादी ने लॉक डाल रखा था, क्योंकि हमारे भाई साहब है ना, जेठ जी निकल जाते हैं, बहुत बढ़िया उनकी शादी होगी, फिर भी उनके वजह से ताला डाल के रखना पड़ता है, क्योंकि बाहर निकल जाते फिर दो दिन तक।